एक समय की बात एक विपारी के घर में चोरी हो जाती है उसके पास जितना भी पैसा होता सारा चोरी हो जाता है पहले के लोग बैंग में तो पैसे रखते नहीं थे तो जो भी उसके पास पैसा था सारा चोरी हो गया अब वो सोचते है विपारी की मैं विपार करूँगा कैसे अब तो मेरे पास विपार के लिए पैसा ही नहीं है अब पैसा होता नहीं है दीरे दीरे जरुरते सामने आने लगती है और जो घर का समान भी होता है वो भी बिकना शुरू हो जाता है एक समय ऐसा आता है कि घर में खाने के लिए भी कुछ नहीं होता अब उस विपारी की वाइफ उसे बोलती है कि आप राजा के पास रही है राजा ही आपकी मदद करेंगे अब आप महारी मदद कोई और कर ही नहीं सकता तो वो जो विपारी होता है बहुत समझदार होता है बहुत इंटलिजेंट होता है उसे गाना गाना भी बहुत अच्छा आता है तो वो राज दरवार में पहुँच जाता है और राजा को ऐसे ऐसे भजन सुनाता है ऐसे ऐसे गाने सुनाता है कि राजा बहुत खुश हो जाता है प्रसन हो जाता है और बोलता है कि मांगो तुम्हें क्या चाहिए अब विपारी बहुत समझदार होता है विपारी पहले राजा को बोलता है कि अगर आप मुझे सच में खुश हुए ही है तो क्या आप मुझे एक लाक सुने के सिक्के दे सकते हैं अब राजा बोलता है पागल हो गयो तुमने मुझे गाना ही तो सुनाया गाने गाने के कौन भई एक लाक सिक्के लेके जाता है पूरा दर्बार उस आदमी पे हसरा होता है अब वो विपारी इस बात से नाखुश हो जाता है अब वो राजा को बोलता है कि महराज आप इतने बड़े राजा है क्या आपके पास शत्रंज है अब राजा हसने लगता है, कहता है हमारे पार शत्रंज क्यों नहीं होगा अपने मंत्री को बोलता है और एक मिनिट में शत्रंज सामने आ जाता है अब वो विपारी बोलता है महराज, आप मुझे एक लाग सोने के सिक्के मत दीजिए आप मुझे सिर्फ एक सुने का सिक्का दे सकते हैं राजा बोलता है सिर्फ एक अब बो हसने लग जाता है राजा की एक सिक्का मांग रहा है पड़ वो विपारी बोलता है ये शत्रण्ज आपके सामने है इसमें 64 खाने है मैं चाहता हूँ आप इतने बड़े राजा हैं आप मुझे एक सोने का सिक्का आज दीजिए मैं एक ही लेकर जाओंगा पर कल मैं दुबारा आओंगा और मैं 64 दिन तक रोज आओंगा आपकी दरबार में मैं चाहता हूँ बस आप मुझे आज जितने सिक्के दे रहे हैं कल उसका डबल दे दीजिएगा आज आप एक दे रहे हैं कल आप मुझे दो सुने के सिक्के दे दीजिएगा उसके बाद चार इस तरीके से हांट इस तरीके से मैं रोज आपकी शतरंच पे एक काटा लगा के चला जाओंगा, एक क्रॉस बना के चला जाओंगा और जिस दिन 64 दिन हो जाएंगे, मुझे लगेगा मेरा मुझे एनाम मिल गए इसके अलावा मुझे आपसे और कुछ नहीं चाहिए, आप इतने बड़े राजा हैं, इतना तो आप मेरे लिए करी सकते हैं अब राजा अपना दिमाग बिल्कुल नहीं लगाता है, राजा कहता है चौसट खाने हैं, एक सिका आज मांगरा है कल दो ले जाएगा, कितनी ले जाएगा अपने महा मंतरी को बोलता है, महा मंतरी, इस वेपारी को रोज आप सिका देंगे, आज अभी इसे एक सिका दे दीजे सोने का ये कल फिर आएगा, मुझसे बिना पूछे, इसे रोज डबल करके सोने के सिके दे देना अब इसी तरीके से रोज वेपारी दरवार में पहुचता है, महरास से नहीं मिलता महा मंतरी उसे अपने आपी डबल करके सोने के सिके दे देता है तो पहले दिन तो उसे जहां पे एक सोने का सिका मिलता है, दूसरे दिन मिलते हैं दो पर 23 दिन कुछ ऐसा होता है कि राजा भी घबरा जाता है मामंतरी भागा भागा राजा के पास आता है और बिल्कुल पसीना टपक रहा है घबरा है हुआ है मामंतरी और उसे बोला नहीं जा रहा अब राजा बोलता है हुआ क्या है महामंतरी मेरे सामने ऐसे क्यों आयो किसी ने हमला बोल दिया क्या हमारे उपर क्या हुआ क्या हुआ क्या है मुझे बताओ महामंतरी बोलता है महराज हमारा पूरा महाकोश खाली हो गया हमारे पास अब कुछ नहीं बचा सब लुट गया सब चला गया राजा बोलता है पागल हो गयो किसने चुराया किसने हमारी सारी संपत्ती ले ली हमारा सारा सोना कहां गया वो महामंत्री बोलता है महराज आपको याद है वो विपारी जो 23 दिन पहले दरवार में आया था उसने हमारे साथ एक साज़िश करी है हमारे सारे सिक्के वो लेके जा चुका है आज ही मैंने उसे 41,uses,94,304 सिक्के दिये राजा कहता है पाघल हो गई हो तुम ने किससे पूछ के उसे 44,uses,94,304 सिक्के दे दिये इतने थोड़ी देरे थे उसे महामंतरी बोलता है महराज आपको अपना वचन याद नहीं आपने बोला था मुझसे बिना पूछे ही उसे हर रोज डबल करके सोने के सिक्के दे देना महामंतरी बोलता है मैंने बिल्कुल वैसे ही किया महराज मैंने उसे पहले दिन एक सिक्खा दिया था दूसे दिन दो दिये तीसे दिन चार दिये चौते दिन आठ दिये पांच़वे दिन िन तक 128 सिक्खे दिये थे तो राज़र बोलता है बागी के कहा गहे महामंत्री बोलता है महाराज आगे तो सुनिए नॉवे दिन तक उसे टू फिटी सिक्क के खे गए दे बट सोलुए दिन तक उसे 32,000 से जादा सिक्क के चले गए इसी तरीके से सत्वे दिन 65,000 से जादा मैंने उसे दिये उसके बाद डबल उना शुरू होगी हमराज 18 दिन तक मुझे लगा है बहुत सारे सोने के सिक्के लेके जा रहा है क्योंकि 1,31,000 से जादा सिक्के मैंने उसे दिये थे पर उसके बाद 19 दिन 2 लाग से उपर 20 दिन 5 लाग से उपर 21 दिन 10 लाग से उपर और 22 दिन 20 लाग से उपर 20 लाग सोने के सिक्के तक मुझे लगा हमारे पास है अभी राजकोश में बहुत पैसा होगा बढ़ आज मैंने जब उसे 41 लाग से जादा सिक्के दिये मैंने देखा अब राजकोश में कुछ नहीं बचा और इसलिए मैं आपके सामने आया हूँ अब अगले दिन वो हमसे 83 लाग से जादा सिक्के लेने आ रहा है माराज इतना पैसा इतने सिक्के हम कहां से लेकर आएंगे अब राजा को समझ नहीं आता उसके साथ हुआ क्या है पूरी रात राजा को नीन नहीं आती अब अगले दिन जब दरबार में वो विपारी आता है राजा अपना सिंगहसन छोड़ता है और उस विपारी के पैरों में गड़ जाता है बोलता है कि मैंने आपको सब के सामने वचन दिया था कि मैं हर रोज 64 दिन तक आपको पैसा डबल करके दूँगा पर मुझे नहीं पता था उस दिन दरबार में जबस दिन आपने मुझे से एक लाग सिक्के मांगे थे इतनी बड़ी भूल हो गए मुझे उस दिन आपको एक लाग सिक्के दे देने चाहिए थे मुझे नहीं पता था आप इतने बड़े ग्यानी है आपने 64 दिन तक ये बोला कि आप मुझे सिर्फ डबल गर के दे दीजिए एक सिक्का और मुझे लगा आप कितने सिक्के मुझे ले जाएंगे और कल मेरे महमंतरी ने बताया कि हमारा पूरा राज कोश खाली हो गया है अब हमारे पास इस सिंगहसन के लावा आपको देने के लिए कुछ नहीं है क्योंकि हमारे पूरे राज्ये में इतने सिक्के नहीं है सोने गे तो आप मेरा सिंगहसन ग्रहांड करें देखे ये तो एक कहानी थी जिसमें राजा को पावर ओफ कंपाउंडिंग नहीं पताती और उस विपारी को उस बिजनसमेन को पावर ओफ कंपाउंडिंग पताती एक पावर ओफ कंपाउंडिंग से एक सुने का सिक्का 23 दिन तक 41,94,304 बन सकता है आप जरा सोची अगर ये एक रुपया होता तो 23 दिन 41,00,00,00 से ज़्यादा हो सकता है बट अगर आज ही आपको कोई बोले कि आज आप मुझसे 10,00,00,00 रुपय लिलो या फिर हर रोज मैं आपको 64 दिन के लिए एक रुपया आप मल्टेप्लाइ करके देता रहूँगा डबल करके देता रहूँगा तो आप क्या चूज करेंगे आपका लग रहा होगा कि आप तो आप एक रुपय को ही चूज करेंगे कि हर रोज डबल करके मिले पर ऐसा नहीं है जब हम इस वीडियो को शूट कर रहे थे इस वीडियो को शूट करने से पहले ये सेम सवाल मैंने अपने कैमरा मैंन से बूचा और उन्हें बोला सर मैं तो 10 लाख रुपे को चूस करूँगा क्योंकि कितना ही हो जाएगा भई 64 दिन तक कितना ही हो जाएगा अब जैसे मैंने बोला कि यह तो एक कहानी थी रियल लाइफ में यह पाउर ओफ कंपाउंडिंग कैसे काम करते हैं इसे समझते हैं देखें यहां पर क्या है जब एक का दो हो रहा है तो आल्मॉस्ट हंड़ेड परसेंट की रिटरंस मिल रही है अब यह हंड़ेड परसेंट की रिटरंस हर दिन नहीं मिलती कहीं भी नहीं मिलती वरनार को यह मानी बन जाएगा बट बात यह है कि अगर आज आपने इस पाउर ओफ कंपाउंडिंग को समझा लेट मी टेल यू वन तेंग यूर लाइफ इस कोना चेंज फॉरेवर आपकी पूरी जिंदगी बदलने वाली है लेट मी टेल यू वाई देखिए अगर हम रूल आफ सेवेंटी डू की बात करें अब आप मेंसे जाधातर लोगों को रूल आफ सेवेंटी डू पता होगा कम से कम उन लोगों को तो जूरूर पता होगा जो हमारी रेगुलर वीडियो देखते हैं तो रूल ओफ सेवेंटी डू कहता है कि आपको जो भी रेटरंस मिल रही है साल की माल लेते हैं आपको सिर्फ बारा परसेंट की रेटरंस मिलती है तो आप उसे सेवेंटी टू से डिवाइड कर दीजे आपके पास आंसर आ जाएगा कि कितने साल में आपका पैसा डबल हो रहा है तो छे साल में आपका पैसा माल लेते हैं डबल हो रहा है वहां पर एक दिन में हो रहा था यहां पर छे साल में हो रहा है दो का चार करोड रुपे होगा, चार का आठ करोड भी होगा, और आठ का सोला करोड रुपे भी होगा, बट अब बाद आते है कितने टाईम में, यहां पे छे साल में हो रहा था, सिक्स येर्ड में, ठीक है जी, हमने rule of 72 के अब समझ लिए यह 12 साल हो गए यहां पर 18 साल हो गए और यहां पर 24 साल हो गए अब आप कहींगे 24 साल में जाके सर यह 16 करोड रुपे हो रहा है एक करोड का 16 गुना हो रहा है चौबेस साल में 12 पर से गहिए पट भाइ मेरे सवाल है यह मनें 12 पर डाइस ही लिख तो दिए आपको पट आप मुझे बता हूँ आपको हैं यह मान के सब्सक्राइब करोड रुपें क्रों नहीं है इक लाख है जो भी and I'm sorry to say dear 6% 5-6% तो inflation ही बढ़ रहा है inflation क्या होता है महंगाई तो अगर आप bank में पैसा रखते हैं 3% के जाब से तो आप loss में जा रहे हैं आप negative में जा रहे हैं compounding negative में काम करेगी और आपको साल बात देखेंगे कि आप गरीब होते जा रहे हैं अमीर नहीं हो रहे अगर आप FD में पैसा रखते हैं 5-6% तो पैसा बढ़ गा रहा है जितना रखा है उतना उस पे जंग लग रहा है inflation महंगाई आ रही है और आपको उतना रेटन मिल रहा है तो FD कुछ नहीं है FD तो बस यह है कि आप करना पैसा बढ़ रहा है ना कम हो रहा है बट फिर क्या करें वाट तो डू नेक्स्ट अब आप बहुत सरे investment options को समझ सकते हैं देखो हमने FD को यहां पर discuss करी लिया बहुत सरे लोग FD कराते हैं दूसरे investment option समझते हैं लोग कि हम गोल्ड खरीद कर लिए चलो जहां पर आपको 5-6% की return मिल रही है यहां पर आपको 9-10% की return मिल जाएगी लोग और क्या करते हैं जब उनका पैसा आ जाता है real state वो real state में investment कर देते हैं अगर आप real state में investment करते हैं तो पहली बात तो आप 10-20,000 से investment नहीं कर सकते real state में आपको लाखो करोड़ो रुपे चाहिए तो यहां पर जिनके पास small capital है वो तो आई नहीं सकते मैं returns की बात नहीं कर रहा है क्योंकि real state में अच्छी returns मिलती है no doubt about that डिपेंडिंग आप क्या खरीद रहे हो कहां खरीद रहे हो एंड खासकर land में आप investment करोगे तो आपको depreciation तो होता नहीं उसमें आपको depreciation होना है बट बात यह आती है क्योंकि population हमारी बहुत जादा तो real state में पैसा बढ़ेगा बट अगर capital smaller तो you are out of the game then लोग mutual funds में investment करते हैं अब mutual funds में भी लोग किस तरीके से investment करते हैं या तो equity investment लेते हैं equity mutual funds वो debt mutual funds भी रह सकते हैं safe side के लिए अब equity is a very important thing यहां पर इस equity को मैं समझा देता हूं क्योंकि आप अगर mutual funds में जाओगे अच्छे mutual funds में आपको 15% से जादा की भी returns मिल सकती हैं जो हम अभी 12% की बात कर रहे हैं अब यह equity का मतलब क्या होता है shares में investment अब आपको लग रहा है को share market तो बड़ा रिस्की है देखो real life में compounding कैसे खाम करता है भी बताऊँगा अगर आपने corona virus से पहले किसी भी अच्छी company के share खरीदे होते हैं तो कम से कम मरे से मरा आपका पैसा double तो होई चुका होता है ऐसी भी कुछ companies हैं जिसमें corona के बाद अभी तक lockdown के बाद की बात कर रहा हूं दस गुना पैसा बढ़ चुका है कितने time period में बहुत ही कम time period में अगर को इस multiplication effect को continue रखे तो कितना पैसा कमा सकता है ऐसा नहीं कह रहा है हर बाद दस गुना होगा बट on an average अगर आप अच्छे शेर्स में investment कर रहे हो यह 15% चोड़ो आप 18% से उपर की return easy ला सकते हो अगर आप अच्छे शेर्स में investment कर रहे हो अब 18% की return investors के लिए है जो traders होते हैं जो trade कर रहे होते हैं वो दिन का दिन का चाहते हैं कि हमें ज्यादा नहीं एक से थीन परसेंट की return में नहीं कहता हूंने रोज मिलती है पर मान के चलते हैं अगर उन्हें 2% की return मिल जाती है trade करते हुए अब वो trading कैसे है we'll talk about that but trade करते हैं 2% की return है 30 दिन तो share market खुलता नहीं 30 में से आप माल लो 10 दिन बंद रहता है तो 20 दिन trade करके 40% की return अब कहेगा कोई आदमी यह बिल्कुल बेवकुब वाली बात है 40% की return कौन किसकी capital पर ला रहा है compounding काम करेगी तो फिर क्या होगा वो मुगेशमानी बन जाएगा भी यह compounding काम करेगी मैं कह रहा हूँ 40% की return लोग target लेके सलते हैं कि हमें आए सबको नहीं आती because not everybody is perfect every time ऐसा नहीं होता हर बार trade की हर बार profit हुआ but yes there are people जो easily अपनी capital के ऊपर 10 से 15% की return साल की नहीं महीने की भी लेकर आ रहे है share market में equity के अंदर this is possible मैं यह नहीं बोल रहां कि आपके साथ हो जाएगा मैं यह बोल रहा हूं यह possible है और यह possible है और आपके साथ हो सकता है कैसे if you learn this game आज की वीडियो एक आपके लिए काई ओपनर वीडियो है बिकस जादों तो लोग कंपाउंडिंग को नहीं समझते उन्हें पता भी नहीं मतलब उन्हें पता भी नहीं दस से 15% का मतलब क्या है आप एक example मैं आप example के लिए लेकर चलिए आपके पास एक करोड़ रुपे है और एक करोड़ रुपे अगर आपको 10% की रिटन आ जाती है अगर आ जाती है तो यह एक करोड़ 10 लाख रुपे होता है अगले ही महीन यह second month की मैंने बात करी यह first month की बात करी अगर आप इस अज़ाब से भी calculate करोगे आप again comments में बताइ आप कमार है और नहीं कमार है totally आपके उपर है पैसे को सेव नहीं करना पैसे को invest करना compound करना जिसने compounding सीख ली वो आदमी अमीर बन रहा है और अमीर बनता चला जाएगा जो आदमी इसमें से पैसा खर्च कर देगा एक करोड़ 10 लाख रुपे होए 10 लाख रुपे की जाके बाइसम नहीं गाड़ी ले आए और वो पैसा खर्च हो गया तो फिर वो compounding बीच में ब्रेक हो जाएगी इसके उपर हम डिटेल में भी आगे भी बात करेंगे if you want to learn more about share market subscribe कर लो इस चैनल को bell icon पे क्लिक कर दो because it's not just about share market see I'm a business coach I'm a financial coach of finance related business related marketing related आपकी wealth management related आपको जो भी सीखने की जरोदन आपको चैनल पे मिलेगा so if you want to learn more subscribe this channel click on the bell icon and अगर आपके सवाल हैं बहुत सवाल हो सकते हैं देमांग में curiosity आगई होगी comments में बुचो because उन्ही topics के ऊपर हम आपके लिए बहुत जल्दी वीडियो लेकर आएंगे so you can share this video because as I told you it is an eye opener video and अपना प्यार देने के लिए वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं इसबुक पर वीडियो देख रहे हैं फॉलो कीजिए यूट्यूब पर देख रहे हैं सब्सक्राइब क्लिक ओन दा बैल आइकन I will see you in the next video till that time you are self-made